Hello everyone, welcome to affairs with business. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज हम Teaching Aptitude का पार्ट सेकंड कवर करने वाले हैं, जिस पे हम प्रोसेस ऑफ टीचिंग को कवर करेंगे, कुछ प्रिंसिपल्स पढ़ेंगे और वेरिएबल्स ऑफ टीचिंग को कवर करते हुए चलेंगे। इससे पहले वाले पार्ट में जो हमारा पार्ट वन था Teaching Aptitude का, उसमें हमने क्या-क्या चीज़ें कवर करी हैं। उसमें हमने कुछ बेसिक कंसेप्ट्स को पढ़ा, हमने व्यू पॉइंट्स ऑफ टीचिंग पढ़ा, हमने एम पढ़ा, हमने ऑब्जेक्टिव पढ़े, रिक्वायरमेंट पढ़ी टीचिंग की। ठीक है, तो हमने टीचिंग के बहुत सारे कंसेप्ट्स को कल क्लियर कर चुका है। उससे रिलेटेड हमने पी वाई क्यू कवर करे और कई सारे न्यू कंसेप्ट्स को भी समझा। पी वाई क्यू के साथ बहुत सारे नए नए कॉन्सेप्ट्स आए थे, उन्हें भी हमने समझा। आज भी हम कुछ इस तरीके से ही करेंगे, कुछ आज नए कंसेप्ट्स होंगे, पी वाई क्यू भी होंगे और उनसे डील कैसे करना है ये भी चीज़ें हम समझेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। अगेन मैं आपको अपने बारे में कुछ बता देती हूँ। मेरा नाम ट्विंकल प्रकाश है, मेरी क्वालिफिकेशन है बी कॉम एम कॉम। अभी हाल ही में मैंने three time U G C NET qualify किया है और पी एच डी मैं कर रही हूँ COMMERCE से। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं मेरे बारे में और आज के टॉपिक के बारे में है कि हम प्रोसेस ऑफ टीचिंग को, प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग को कवर करते हुए चलेंगे। ठीक है, ये चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से छोटे-छोटे क्वेश्चंस आ जाते हैं जो हमें ध्यान में नहीं रहते फिर, इसीलिए हमें कुछ की पॉइंट्स को समझना है, क्या-क्या चीज़ें हैं और कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पी वाई क्यू हैं जो हर साल एग्जाम में आ रहे हैं, उन्हें भी समझना है। ये जो पी वाई क्यू है 2021 के हैं और तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं हमारे लिए। ठीक है, स्टार्ट करते हैं प्रोसेस ऑफ टीचिंग। तो देखो, पहला जो हमारी प्रोसेस है स्टार्ट कहाँ से होती है टीचिंग की। सबसे पहले हमारा स्टेप है formation, formulation of instructional objective. इसका मतलब क्या है कि सबसे पहले हमें क्या प्रिपेयर करना है, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा टीचिंग का ऑब्जेक्टिव क्या है, आखिर हम क्या पढ़ा रहे हैं, किस लिए पढ़ा रहे हैं, हमारी डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, हम जो पढ़ा रहे हैं सब्जेक्ट। देखो आज जैसे हमने Teaching Aptitude स्टार्ट किया, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या था, आज का हमारा ऑब्जेक्टिव है हमें प्रोसेस ऑफ टीचिंग को कंप्लीट करना है। आज हमें उससे रिलेटेड चीज़ों को समझना है, हमें प्रिंसिपल्स समझने हैं टीचिंग के, हमें वेरिएबल्स को समझना है। तो इससे क्या होगा, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है आज का। तो हमारा इस, हमारी जो टीचिंग है आज की वो यहाँ से स्टार्ट हुई और कहाँ पे तक पहुँचेगी, जब तक हम उसको एंड करते हैं। तो हमारी एक डायरेक्शन हमें पता चल गई। तो फॉर्मेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव हमें ये चीज़ बताती है।
First of all the objective of teaching is clearly lay down. हमने क्या करा, पहले हमने ऑब्जेक्टिव को क्लियरली समझा कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, देन हमने इसकी डायरेक्शन मूव कर ली कि हम सबसे पहले ऐसे नहीं कि हम सबसे पहले प्रिंसिपल्स पढ़ेंगे, नहीं, हम पहले प्रोसेस पढ़ेंगे, उसके वेरिएबल्स को पढ़ेंगे, है ना। हमारे जैसे हमने जब स्टार्ट करी यूनिट तो पहले क्या पढ़ा हमने, बेसिक कंसेप्ट्स पढ़े, फिर उसके बाद धीरे धीरे हम आगे बढ़े, है ना। तो धीरे धीरे चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, जिससे क्या होगा, हमारा बेस डेवलप होगा और हमें एक डायरेक्शन भी मिलेगी, हमारा ऑब्जेक्टिव अचीव होने में हेल्प मिलेगी। तो फॉर्मेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव क्या बताता है कि किस तरीके से हमें अपनी प्रिपरेशन करनी है, किस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। तो ये चीज़ है। सबसे पहले क्या स्टेप होता है टीचिंग का, हम एक ऑब्जेक्टिव फॉर्म करते हैं कि हमें, हम क्यों पढ़ा रहे हैं, क्या पढ़ा रहे हैं, किस चीज़ को पढ़ा रहे हैं और उसे कैसे टैकल करना है। देन फिर हम क्या करते हैं कि प्रेजेंट नॉलेज को, जो हमारी प्रेजेंट में नॉलेज है उसको फ्यूचर की नॉलेज से क्या करेंगे, कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे, लिंक बनाएंगे, ठीक है। देखो हमने क्या करा, जैसे हमने क्लास स्टार्ट करी तो मैंने आप लोगों को बताया कि हमने पिछली क्लास में क्या-क्या चीज़ों को कवर किया था, है ना। ये चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई कि पिछली क्लास में मैंने क्या-क्या चीज़ों को कवर किया। उससे क्या हुआ कि आज की क्लास की कंसेप्ट्स में मैंने उसको लिंक करा कि ठीक है, हमने ये ये चीज़ें पढ़ ली हैं, आज हम ये चीज़ें पढ़ेंगे। अगर हमने बेसिक्स को नहीं समझा होता, क्या मैं उस बेसिक्स से ना समझा के आपको डायरेक्टली प्रिंसिपल्स में मूव कराती तो चीज़ें थोड़ी सी अटपटी लगती, चीज़ें क्या लगती, थोड़ी सी अटपटी लगती। तो इसीलिए ये बहुत ज़रूरी होता है टीचिंग में कि जब हम स्टार्ट करते हैं अपनी पढ़ाई को या कोई भी काम को, तो टीचिंग में ये बहुत ज़रूरी है कि जो भी चीज़ें हमने पहले पढ़ाई होती हैं उसको कनेक्ट करना अपनी प्रेजेंट की नॉलेज से, ठीक है। तो प्रीवियस नॉलेज को कनेक्ट करना प्रेजेंट की नॉलेज से, देन उसके बाद आगे का काम स्टार्ट करना। क्लियर? तो सबसे पहला काम क्या था, प्रोसेस कहाँ से स्टार्ट होती है, पहले हमें ऑब्जेक्टिव क्लियरली डिफाइन करना है कि आज हम क्या चीज़ें पढ़ेंगे, हमारा क्या टारगेट रहेंगे, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है। देन उसके बाद कनेक्ट करना फ्यूचर की नॉलेज से, सॉरी हमारे कब की पास्ट की नॉलेज से कनेक्ट करना प्रेजेंट की नॉलेज को, ठीक है। क्या लिखा हुआ है देखो, the then the existing knowledge possessed by the student is assessed and linked with the present knowledge. क्या होगा कि जो भी नॉलेज स्टूडेंट के पास है उसको फिर क्या करना है, लिंक करना है उसकी प्रेजेंट की नॉलेज से, इंटेंट टू बी डिसेमिनेटेड, ठीक है। देन उसके बाद बोला गया है थर्ड, थर्ड हमारा स्टेप होता है क्या करना, प्रेजेंट करना इंस्ट्रक्शनल मटेरियल को। टीचर फिर क्या करता है कि अपना लेक्चर को प्रेजेंट करता है इस तरीके से कि जो भी उसने ऑब्जेक्टिव सेटअप करा था वो अचीव हो सक हो सके, है ना। तो जैसे मैंने आज आपको लेक्चर डिलीवर करना है, मुझे भी तो क्या करना है, अपना अपना सब्जेक्ट मटेरियल जो है डिलीवर करना है, आपको सब्जेक्ट अपना लेक्चर डिलीवर करना है। तो इस, यही तो मेरा ऑब्जेक्टिव था ना कि मैं इस तरीके से अपना लेक्चर को डिलीवर करूँ कि ताकि मैंने जो जो आज ऑब्जेक्टिव सेटअप करे थे कि ये ये टॉपिक्स कवर होने चाहिए तो वो टॉपिक कवर हो जाए। इस तरीके से तो लेक्चर डिलीवर होगा, वो टॉपिक कवर हो जाए, वो आपको वो चीज़ें समझ में आ जाए अच्छे से, यही मैं चाहूँगी, यही मेरा ऑब्जेक्टिव होगा, है ना। तो वो उस लेक्चर को उस तरीके से डिलीवर करा जाएगा फिर, तो उसको ही बोलते हैं हम presenting the instructional material. The teacher will, क्या बोल लिखा है देखो, the teacher will present, present करता है हिज लेक्चर को, अपने लेक्चर को प्रेजेंट करेगा इस तरीके से कि student are able to get the objective, जो स्टूडेंट का ऑब्जेक्टिव है, पढ़ने का ऑब्जेक्टिव है, वो फुलफिल हो सके। आप ये वीडियो देखेंगे, आप पढ़ना चाह रहे हैं, आप किस लिए पढ़ना चाह रहे हैं, ताकि आपकी जो कंसेप्ट्स हैं वो क्लियर हो सके, आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें को समझ सके, ये आपका ऑब्जेक्टिव है, आप एग्जाम क्लियर कर सके, तभी तो आप UGC NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगर आपका UGC NET का टारगेट है तभी आप Teaching Aptitude पढ़ रहे हैं, है ना। आप उस यूनिट को क्लियर करके मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करना चाहते हैं, तो आपका ये ऑब्जेक्टिव जो है पढ़ने का वो क्या हो सके, पूरा हो सके। इस तरीके से उस लेक्चर को क्या किया जाएगा, डिलीवर किया जाएगा। देन उसके बाद क्या होता है, फीडबैक पार्ट। फिर क्या आ जाता है हमारा फीडबैक पार्ट। फीडबैक पार्ट को हम क्या बोलते हैं, इवेल्युएशन करना, कि हमने जो भी चीज़ें पढ़ाई, जो भी चीज़ें हम डिलीवर कर रहे हैं, जो टीचिंग की जा रही है, उसका क्या फीडबैक रहा, बच्चे का क्या रिस्पॉन्स रहा उस चीज़ के ऊपर, उसे चीज़ें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, उसे कहाँ पे प्रॉब्लम लग रही है, वो हमें कहाँ से पता चलेगा, इवेल्युएशन से पता चलेगा, फीडबैक पार्ट से पता चलेगा। देन उसके बाद अगेन जो चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, जहाँ पे जो चीज़ें कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाते हैं, उस चीज़ को दोबारा से क्या किया जाता है, रीटीच किया जाता है। तो टीच द स्टूडेंट अगेन जिसे हम बोलते हैं, वो होता है हमारा last step in the process of teaching. ठीक है, तो सबसे पहले क्या था, ऑब्जेक्टिव को डिफाइन करना, जिसे हम बोलते हैं formulation of instructional objective. Then उसके बाद क्या था कि रिलेट करना प्रेजेंट की नॉलेज को प्रीवियस वन से। फिर हम क्या कर रहे थे, प्रीवियस नॉलेज से उसको कनेक्ट करेंगे। तो जब भी आप टीचिंग करेंगे ना, तो आपकी प्रोसेस कुछ इस तरीके से ही चलने वाली है। पहले आप क्या करोगे, पहले आप अपना ऑब्जेक्टिव सेटअप करोगे कि आज आपको क्या-क्या चीज़ें, टारगेट्स आपके क्या हैं टीचिंग में, ठीक है। देन उसके बाद आप क्या करोगे, प्रेजेंट की नॉलेज को प्रीवियस की नॉलेज से कनेक्ट करने की कोशिश करोगे। देन उसके बाद आप अपने इंस्ट्रक्शनल जो मटेरियल होंगे प्रेजेंट करोगे इंस्ट्रक्शनल मटेरियल को। इसका मतलब क्या है कि देन आप अपने लेक्चर को डिलीवर करोगे। पहले आपने क्या करा, क्लास में गए, क्लास में अपना ऑब्जेक्टिव आपने बताया, एंड देन फिर आपने क्या करा, कनेक्ट करा कि अच्छा बच्चों हमने कल ये चीज़ें पढ़ी थी, ठीक है, तो बच्चों को थोड़ा कॉन्शियस हुआ कि अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, हम इस ट्रैक में थे, ओके ठीक है। देन आप अपने लेक्चर को डिलीवर करना, आज का जो आपका टॉपिक है उसको आप डिलीवर करोगे। देन उसके बाद क्या करोगे, बच्चे फिर क्या करेंगे, उस चीज़ के ऊपर फीडबैक देंगे कि आज मैम आपने ये चीज़ें बताई तो हमें यहाँ पे ये चीज़ समझ में नहीं आई, या ये कंसेप्ट हमारे क्लियर हुए, अच्छा मैम ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आया, या ये चीज़ इस टॉपिक में ये चीज़ समझ में नहीं आई है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, फीडबैक पोर्शन, जिसको हम क्या बोलते हैं, इवेल्युएशन करना। एंड देन फिर जब जो चीज़ नहीं समझ आती है या जो चीज़ रह जाती है उसको हम क्या करते हैं, रीटीच करते हैं। वो आ जाता है हमारा last step in the process of teaching, ठीक है। तो ये हो गया ऑब्जेक्ट को प्रेजेंट करना, प्रीवियस नॉलेज से कनेक्ट करना, प्रेजेंट करना अपने लेक्चर को, जिसको हम बोलते हैं presentation of instructional material, then evaluate करना एंड देन रीटीच करना। इवेल्युएट में क्या था, फीडबैक पोर्शन, एंड रीटीच में अगेन से उस चीज़ों को पढ़ाना, क्लैरिफाई करना, ओके। तो यहाँ पे हमने प्रोसेस ऑफ टीचिंग को कवर कर लिया, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पे आपको देखो ये पूरा प्रोसेस आपको कवर हो गई है, पांच चीज़ें आ गई आपको बिल्कुल टिप्स में ये चीज़ याद हो गई कि सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव करेंगे, फिर प्रीवियस नॉलेज से कनेक्ट करेंगे, देन हम इंस्ट्रक्शनल मटेरियल को प्रेजेंट करेंगे, देन इवेलुएट करेंगे, एंड देन फिर हम क्या करेंगे, रीटीच करेंगे। तो बस पांच चीज़ें हैं, आपको इस तरीके से करना है। अपने आप को रख के देखो उस जगह पे, आप सबसे पहले ऑब्जेक्टिव सेटअप करोगे एंड देन फिर आप क्या करोगे, उसके बाद आप प्रीवियस जो आपने कल पढ़ाया होगा उससे कनेक्ट करोगे पहले लेक्चर को, ताकि बच्चे के दिमाग में चीज़ें कॉन्शियस तरीके से पहुँचे, वो कनेक्ट कर पाए, वो भी कनेक्ट कर पाए चीज़ों को। देन उसके बाद क्या करोगे आप, उसके बाद अपना लेक्चर डिलीवर करोगे, जो भी आपका आज का ऑब्जेक्टिव होगा उस तरीके से करोगे तो बच्चे को समझ में आए। एंड देन फिर आप क्या करोगे, बच्चों से पूछोगे कि बच्चों बताओ क्या क्या चीज़ें समझ में नहीं आई हैं, क्या क्या समझ में आया है, कैसा लगा आपको आज का लेक्चर, है ना। फिर आप बताओगे एंड देन बताने के बाद क्या होगा, फिर जो बच्चों की जो भी प्रॉब्लम होगी उसको सॉल्व करने के लिए आप दोबारा से उस चीज़ को रीटीच करोगे, है ना। तो ये चीज़ें आ जाती हैं in the process of teaching, ठीक है। याद हो गया, समझ में आ गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, डिफरेंट वेरिएबल्स ऑफ टीचिंग। अब देखो बच्चों, हमारे पास जो टीचिंग के वेरिएबल हैं वो क्या हैं, एक होता है डिपेंडेंट वेरिएबल, एक होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है। जो डिपेंडेंट है, डिपेंडेंट क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल वो वो वेरिएबल होता है जहाँ पे जो चीज़ क्या हो जाती है, मतलब कोई चीज़ किसी पे डिपेंड है, मतलब उस चीज़ के बिना वो नहीं चलेगा, है ना। स्टूडेंट किस पे डिपेंड होता है, टीचर पे डिपेंड होता है। वो टीचर से ही हर चीज़ पूछता है, उसके अकॉर्डिंग रिसोर्सेज को पढ़ेगा, समझेगा, उसे क्या बोलेंगे, इसीलिए हम टीचर को क्या बोलते हैं, या इसलिए हम स्टूडेंट को क्या बोलते हैं, डिपेंडेंट वेरिएबल। वहीं पे टीचर क्या है, इंडिपेंडेंट है, है ना, वो आज़ाद है, वो उस वो कैसे है, मतलब हाँ, वो हम सोचेंगे कि क्या है, वो फ्री है, वो अपने अकॉर्डिंग टीच कर सकता है, फ्लेक्सिबल अलग अलग मेथड्स का यूज़ कर सकता है, वो इंडिपेंडेंट है, वो टीचर टीचर स्टूडेंट के ऊपर डिपेंड नहीं होता, ठीक है। स्टूडेंट क्या होगा, टीचर पे डिपेंड है, तो इसलिए उसको क्या बोला जाता है, डिपेंडेंट वेरिएबल, एंड टीचर को क्या बोला जाता है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है। एक और वेरिएबल आता है इंटरवेनिंग वेरिएबल, जो इन दोनों के बीच में, जिसमें करिकुलम ये सब चीज़ें आ जाती है, करिकुलम आ जाता है, एजुकेशन आ जाती है, वहाँ और चीज़ें एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी जो भी चीज़ें हैं वो हमारे इंटरवेनिंग वेरिएबल हो जाते हैं, ठीक है। अब आता है हमारे पास जो इम्पोर्टेंट है फंक्शंस ऑफ टीचिंग, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास क्या, फंक्शंस ऑफ टीचिंग। अब फंक्शंस ऑफ टीचिंग क्या है? Functions of teacher is to help the student students learn by imparting knowledge and setting up a situation in which a student can and will learn effectively. Function of teacher क्या होते हैं? कुछ ऐसे फंक्शंस, ऐसे तरीके जिससे जो टीचर है वो इफेक्टिवली क्या कर सके, जो स्टूडेंट है वो इफेक्टिवली नॉलेज गेन कर सके, उसकी लर्निंग अच्छी हो जाए। तो ऐसे कौन-कौन से फंक्शन होते हैं? एक होता है हमारे पास डायग्नोस्टिक फंक्शन, एक होता है प्रिस्क्रिप्टिव फंक्शन और एक होता है इवेल्युएटिव फंक्शन। ये क्या है? फंक्शन ऑफ टीचिंग, टीचिंग के फंक्शन है, टीचिंग के फंक्शन है फंक्शन ऑफ टीचर, टीचर के ही फंक्शन है कि function of teacher is to help the student. ये ऐसे फंक्शन है जो किसको हेल्प करते हैं, स्टूडेंट को हेल्प करते हैं ताकि वो अच्छे से चीज़ों को समझ सके, इफेक्टिवली चीज़ों को गेन कर सके, ग्रैब कर सके, ठीक है। तो हमें कैसे करना है, देखो डायग्नोस्टिक फंक्शन में क्या होता है, जब हम पता लगाते हैं किसी चीज़ का, डायग्नोस करता है, आइडेंटिफाई करना, तो वो होता है डायग्नोस्टिक फंक्शन कि स्टूडेंट की नीड क्या है, उसकी एबिलिटी क्या है, उसके किस, उसकी एबिलिटी किस चीज़ के ऊपर है, उसको उसकी इफेक्टिवनेस क्या है, वो कहाँ पे वीक हो रहा है, ये चीज़ों का जब हम पता लगा रहे हैं और उसके अकॉर्डिंग उसको चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं, तो हो जाएगा डायग्नोस्टिक फंक्शन, जहाँ पे हम आइडेंटिफाई का काम कर रहे हैं। पर जहाँ पे प्रिस्क्रिप्शन का फंक्शन आता है वो होता है जहाँ पे हम सजेशन देते हैं, जहाँ पे अब हम उसे जो डायग्नोज हमने करा, जो हमने चीज़ें आइडेंटिफाई करी, उसके अकॉर्डिंग हमने उसको अब क्या किया, एडवाइस दी, दी है। जैसे मान लो कोई बच्चा है वो स्पोर्ट्स में अच्छा है, ठीक है, है ना, तो क्या हुआ कि आ, हमने वो चीज़ उसकी जो एबिलिटी है उसको आइडेंटिफाई करा कि ये जो बच्चा है ना इसका स्पोर्ट्स बहुत ज़्यादा अच्छा है, ये इस स्पोर्ट्स के कैरियर में बहुत अच्छा कर सकता है, इसका फ्यूचर ब्राइट होगा अगर ये इस फील्ड को अपना इम्प्रूव करते जाए। तो हमने क्या करा वहाँ पे उस उसके वो उस एबिलिटी को फाइंड आउट कर लिया। टीचर का काम है ये। टीचर ने क्या करा, उस चीज़ को पकड़ लिया कि ये इसका ऐसा नहीं है कि सिर्फ मस्ती के लिए करता है, बट हाँ अगर ये इस चीज़ में काम करे तो ये अपने आप को बहुत अच्छा इसका फ्यूचर हो सकता है। तो ये क्या हुआ, डायग्नोज कर लिया। देन आपने क्या करा, उसको सजेशन दिया, उसको अलग अलग टिप्स बताई कि बेटा आप ये चीज़ें करेंगे, ऐसा ऐसा करेंगे, आप अच्छी अच्छी अकेडमी ज्वाइन करेंगे या आप उनको इम्प्रूव करेंगे, ऐसा करेंगे, ऐसा, तो आपका ये चीज़ें आपको फ़ायदा देगी।
देन फिर क्या होता है, इवेल्युएटिव फंक्शन। इवेल्युएटिव में क्या होता है, फिर हमने वो चीज़ को देखना है कि जो हमने इसको प्रिस्क्रिप्शन दिया था तो उससे इसके क्या इफेक्ट पड़ा, उसके, उसके आउटकम में क्या इफेक्ट पड़ा, जहाँ पे हम जजमेंट का काम करते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं अब कि चीज़ें, इन चीज़ों का कुछ क्या फ़र्क पड़ा। जैसे हम एक डॉक्टर के पास जाते हैं ना, तो एक पेशेंट होता है तो वो अपनी बीमारी के बारे में बताता है पहले डॉक्टर को कि सर मेरे को ये ये प्रॉब्लम हो रही है, ये ये चीज़ें हो रही हैं, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो डॉक्टर उस चीज़ को क्या करता है, फाइंड आउट करता है ना, तो डायग्नोज करता है। फिर उसके बाद वो उसके अकॉर्डिंग उनको दवाइयाँ देता है या एडवाइसेस देता है, तो उसको हम बोलेंगे प्रिस्क्रिप्शन का काम। देन उसके बाद देखा जाता है कि जो मेडिसिन्स या जो चीज़ें उसको बताई गई थी उसका क्या फ़र्क पड़ा है, कितना फ़र्क पड़ा है, कितनी चीज़ें ठीक हुई हैं, उसको बोलते हैं इवेल्युएटिव करना, तो उससे बोलते हैं इवेल्युएटिव फंक्शन, ठीक है। तो यही हमारे diagnostic, prescriptive and evaluative function हो जाते हैं। अभी आगे इसको हम अच्छे से पढ़ते हैं। और देखो जैसे टीचिंग है ना, टीचिंग, अब टीचिंग में हमारे वेरिएबल होते हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, इंटरवेनिंग वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है। ये चीज़ें आ जाती हैं हमारी। अब देखो डायग्नोस्टिक फंक्शन के बारे में है। डायग्नोस्टिक फंक्शन का काम क्या होता है, जहाँ पे हम क्या करते हैं, डिस्कवर करते हैं कि स्टूडेंट की एबिलिटी को, नीड्स को, उसके ऑब्जेक्टिव्स को, एंड फिर क्या करते हैं, and prescribing requisite learning assessment. Then उसके बाद ये क्या है कि instructor monitor students understandings and performance before, during and after teaching a lesson, ठीक है। यहाँ पे क्या करा जा रहा है, मॉनिटर किया जा रहा है, ठीक है। स्टूडेंट की पोटेंशियल, उसकी कैपेबिलिटी के बारे में उसको बताया जाता है, एनालाइज किया जाता है टीचिंग की प्रॉब्लम, उसको कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही किसी चीज़ में, ये बताया जाएगा। इस फंक्शन का मेन एम क्या होता है कि स्टूडेंट के बिहेवियर में एक अच्छा चेंज लाना, एक पॉजिटिव चेंज लाना, उसकी पर्सनालिटी में, पर्सनालिटी को इन्हांस करना, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास प्रिस्क्रिप्टिव फंक्शन। तो डायग्नोज में हम क्या कर रहे हैं, मेन काम आइडेंटिफाई करने का स्टूडेंट की एबिलिटी को। वहीं पे हमारा आ जाता है प्रिस्क्रिप्शन का फंक्शन। प्रिस्क्रिप्शन का फंक्शन क्या होता है, on the basis of diagnosis के बेसिस में जो टीचर होता है वो डिसीजन लेता है about the need needed prescription, कि क्या क्या अब इसको ज़रूरत है। हमने इंडिविजुअल की एबिलिटी को तो फाइंड आउट कर लिया, उसकी नीड्स को, उसके ऑब्जेक्टिव को तो फाइंड आउट कर लिया, अब उसी के बेसिस में हम उसे क्या करेंगे, कुछ प्रिस्क्रिप्शंस प्रोवाइड करेंगे ताकि क्या हो सके, उसका ऑब्जेक्टिव अचीव हो सके, ठीक है। तो ये हो जाता है प्रिस्क्रिप्शन फंक्शन। देन उसके बाद है इवेल्युएशन का काम। यहाँ पे क्या होता है कि evaluation function is concern with the progress and act come of prescription function. जो भी आपने प्रिस्क्रिप्शन दिया था उसका क्या फ़र्क पड़ा है, कितनी प्रोग्रेस हुई है, ठीक है। ये वो वो स्टेज आ जाती है जहाँ पे आप जज करोगे जज करोगे, ठीक है, कि कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, कितना ज़्यादा ऑब्जेक्टिव अचीव किया है, जो भी हमने एडवाइस दी थी वो कितना, डॉक्टर क्या वो चीज़ देखेगा ना कि आपने प्रॉपरली मेडिसिन दी है, आपने कितने अच्छे से परहेज करा, तभी वो दवाई का कितना असर हुआ है या नहीं हुआ है। तो इवेल्युएशन का स्टेज होती है। तो यही हो जाता है इवेल्युएशन का, जहाँ पे अब टीचर क्या करता है, चीज़ें देखेगा कि जो मैंने इस बच्चे को एडवाइस दी थी, जो इसकी एबिलिटी के अकॉर्डिंग इसने वो चीज़ें फॉलो करी या नहीं करी, यहाँ पे उस चीज़ का पता लग जाएगा। तो ये हो जाएगा इवेल्युएशन फंक्शन जो प्रिस्क्रिप्शन के बेसिस में किया जाता है। अब देखो यहाँ पे थोड़ा बहुत लिखा है, डायग्नोस्टिक फंक्शन में क्या होता है, जो हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, मतलब इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन था हमारा, टीचर, ठीक है। इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन था, टीचर। टीचर क्या रहेगा, टीचर का रोल ज़्यादा एक्टिव रहेगा, मतलब टीचर ने ही यहाँ पे क्या करना है, आइडेंटिफाई करने का काम करना है, वही पता लगाएगा चीज़ का कि इसको क्या प्रॉब्लम है, इसकी नीड्स क्या है, इसकी एबिलिटी क्या है। तो क्या है, टीचर का रोल ज़्यादा एक्टिव है। एक्टिव रोल का मतलब क्या होता है बच्चों, एक्टिव रोल का मतलब है कि अब यहाँ पे जो टीचर है उसका मेन रोल है, ठीक है। और अगर कहीं पे लिखा है पैसिव रोल, पैसिव रोल का मतलब क्या हो जाएगा कि उसका रोल कम हो जाएगा। अब जो दूसरा वेरिएबल है हमारा वो ज़्यादा एक्टिव हो जाएगा और टीचर का रोल कम हो जाएगा। अगर लिखा है टीचर का रोल कम है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल पैसिव है, अगर ऐसा लिखा है तो उसका मतलब क्या हो जाएगा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, पहले तो आपको पता होना चाहिए कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या होता है। इंडिपेंडेंट वेरिएबल हमारा टीचर होता है। तो टीचर का रोल अगर पैसिव लिखा है मतलब ये कौन सी स्टेज होगी, ये हमारी वो स्टेज होगी जहाँ पे टीचर का रोल अब ज़्यादा नहीं होता। कल हमने क्या पढ़ा था, कल हमने पढ़ा था कौन सा लास्ट वाला, लेजेस फेयर, लेजेस फेयर हमने पढ़ा था, है ना। टीचिंग के व्यू पॉइंट्स पढ़े थे। कौन से लेवल में होता है जहाँ पे टीचर का रोल पैसिव हो जाता है, हमारा लेजेस फेयर में हो जाता है। और स्टूडेंट का रोल कैसा हो जाता है, हमारा एक्टिव हो जाता है। थोड़ा सा कनेक्ट हुआ चीज़ें, है ना। तो वो देखो ये सब टर्म्स जो है ना हर जगह कहीं ना कहीं दिख रहे हैं, तो इनका मीनिंग भी जानना है हमें कि ये छोटी-छोटी बातें हैं कि क्या मतलब है, ठीक है। हर बच्चे को नहीं पता होता ना, हर बच्चे को नहीं पता, कई सारे बच्चों को चीज़ें पता भी होंगी, बट हमें हर बच्चे के हिसाब से बताना है। तो यहाँ पे देखो तो पता होना चाहिए इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या था, इंडिपेंडेंट वेरिएबल मतलब है टीचर। तो टीचर का रोल ज़्यादा एक्टिव होगा कौन से फंक्शन में, टीचिंग के डायग्नोस्टिक फंक्शन में। डायग्नोस्टिक फंक्शन का मतलब जहाँ पे आइडेंटिफाई करते हो चीज़ों को। फिर नेक्स्ट देखो इसमें क्या लिखा हुआ है कि decisions are taken by teacher. देखो डी है ना, टीचर का रोल ज़्यादा एक्टिव है तो डिसीजन कौन लेगा, डिसीजन तो टीचर लेगा, ठीक हो गया। इसमें क्या किया जाता है, टीचिंग प्रॉब्लम को एनालाइज किया जाता है कि कहाँ पे बच्चे को क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्या चीज़ समझ में नहीं आ रही है। एक्सप्लोरेशन ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस, यहाँ पे चीज़ें देखी जाती हैं कि क्या फ़र्क है चीज़ों में, ठीक है। एंड टास्क को एनालाइज किया जाता है।
देन आ जाता है हमारे पास, अब देखो हमारा सेकंड फंक्शन है प्रिस्क्रिप्शन का, प्रिस्क्रिप्टिव फंक्शन हो जाता है ये, जहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम बताएंगे उसको स्ट्रेटजीज बताएंगे, उसको टैक्टिक्स बताएंगे, एडवाइस देंगे कि क्या क्या उसकी नीड्स के अकॉर्डिंग, उसके ज़रूरतों के अकॉर्डिंग, उसकी एबिलिटी के अकॉर्डिंग क्या है। तो ये क्या है, प्रिस्क्रिप्शन का एक जजमेंट प्रोसेस हो जाती है। ये जजमेंट प्रोसेस है किसके बीच में, एक टीचर के बीच में और स्टूडेंट के बीच में, क्या डिसाइड करने के लिए, टीचिंग की स्ट्रेटजीज़ को एंड टैक्टिक्स को। क्लियर, टीचिंग की स्ट्रेटजीज़ और टैक्टिक्स को जहाँ पे यहाँ पे यूज़ किया जाएगा कि कौन सी स्ट्रेटजी को हम अपनाएं, कौन से टैक्टिक्स अपनाएं कि हमारी परफॉर्मेंस इन्हेंस हो, अच्छी हो जाए, तो वो हो जाता है प्रिस्क्रिप्शन का फंक्शन। देन आता है इवेलुएटिव, जहाँ पे फोकस किया जाता है किस चीज़ पे, रियलाइजेशन ऑफ द ऑब्जेक्टिव, कि कितना ऑब्जेक्टिव आपने अचीव करा है, कितना रियलाइज़ कर लिया है, कितना ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ है, नहीं हुआ है, आपने डॉक्टर की बात मानी नहीं मानी, टीचर की बात मानी या नहीं मानी, यहाँ पे इवेल्युएशन फंक्शन में वो चीज़ें देखी जाएंगी। अब देखो प्रिस्क्रिप्शन में क्या था कि brings favourable changes in one's behaviour with the emphasis on feedback. Feedback के बेसिस में ना, फीडबैक के बेसिस में यहाँ पे देखा जाता है कि कितने चेंजेस आए, यहाँ पे आपसे फीडबैक ली जाएगी, पूछा जाएगा। वहीं पे जो हमारा यहाँ पे कौन सा फंक्शन है हमारा लास्ट वाला, ये इवेलुएटिव फंक्शन ना, लास्ट वाला फंक्शन है इवेलुएटिव। इवेलुएटिव फंक्शन में measure effectiveness of the prescription function, मतलब जो आपने जो भी चीज़ प्रिस्क्राइब करी होगी उसके बेसिस में जो भी आपने प्रिस्क्राइब करा उसकी इफेक्टिवनेस को यहाँ पे मेज़र किया जाएगा। तो ये चीज़ें हमने पढ़ ली है, तीनों फंक्शनों को अच्छे से समझ लिया है कि क्या चीज़ें हैं। मेन चीज़ ये है कि डायग्नोज में आप आइडेंटिफाई कर रहे हैं, प्रिस्क्रिप्टिव में आप स्ट्रेटजीज टैक्टिक्स का यूज़ करेंगे, एंड देन इवेलुएटिव में आप देखेंगे कि चीज़ें कितनी हद तक अचीव हुई हैं। ठीक हो गया, क्लियर हो गई चीज़ें? ओके, चलो अब नेक्स्ट करते हैं प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग। हमारा नया टॉपिक स्टार्ट हो गया है प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग। ठीक है, प्रिंसिपल्स क्या होते हैं बच्चों? प्रिंसिपल्स का मतलब है हमारा वो चीज़ें जो कि जैसे कि हमारे क्या-क्या रूल्स होने चाहिए, हमारे क्या-क्या गाइडलाइंस होनी चाहिए, जिससे हमारी टीचिंग की जो एक्टिविटी है, जो प्रोसेस है, वो और भी इफ़ेक्टिव हो जाए। ठीक है, बच्चों को हम और अच्छे तरीके से चीज़ें समझा पाएँ अगर हम इन प्रिंसिपल्स का याद ध्यान रखते हैं। ठीक है, तो देखो creating an active learning environment, teaching का एक सबसे पहला प्रिंसिपल ये बनाया गया है कि हमें एक एक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट होना चाहिए टीचिंग में, मीन्स जहाँ पे दोनों को इक्वल मौका मिले पार्टिसिपेट करने का। ठीक है, टीचर को भी और लर्नर को भी इक्वल पार्टिसिपेट का मौका मिले, दोनों आपस में चीज़ों को डिस्कस कर पाएँ। इससे क्या होगा ना, एक एक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट बनेगा, है ना। तो ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ टीचर बोल रहा है, बच्चे सुन रहे हैं और आगे चीज़ें कर रहे हैं, है ना। देखो आप भी चीज़ें कमेंट कर सकते हो, आप भी यहाँ पे रिस्पॉन्स कर सकते हो, ठीक है। बट जहाँ पे एक ऐसा लेवल आ जाता है जहाँ पे कोई भी आपको अपॉर्चुनिटी ही नहीं मिलेगी अपनी बात रखने की, तो वहाँ पे चीज़ें क्लियर ही नहीं हो पाएंगी कभी, है ना। कभी चीज़ें क्लियर ही नहीं हो पाएंगी, ना हमें ना आपको। तो यही हो जाता है। तो पहला प्रिंसिपल टीचिंग का ये बनेगा कि creating an active learning environment, एक एक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट होना चाहिए। A classroom must be monologued in nature. It should be a platform for dialogue, for dialogues where the students and teacher equally participate. जहाँ पे स्टूडेंट्स और टीचर इक्वली पार्टिसिपेट करें, जहाँ पे डायलॉग्स हों, जहाँ पे क्या हों, डायलॉग्स हों। ओके, क्लियर हो रही हैं बातें। सेकंड आ जाता है टीचर और स्टूडेंट, एक ऐसा एनवायरनमेंट होना चाहिए, एक ऐसी टीचिंग होनी चाहिए जहाँ पे जो स्टूडेंट है वो कंफर्ट महसूस करे, जहाँ पे वो, अगर वो कंफर्ट ही नहीं होगा तो वो अपनी बात कभी नहीं रखेगा। अगर हम बच्चे को डरा के रखेंगे तो क्या होगा बताओ, बच्चा डरेगा अपनी बात रखने में, कभी क्लियर ही नहीं करेगा चीज़ें, है ना। तो अगर बच्चों के साथ एक ऐसा रिलेशन हो जहाँ पे उनको कंफर्टनेस महसूस हो और वो अपनी बात खुल के रखें, तो क्या होगा, उनकी लर्निंग और अच्छी हो जाएगी। वो क्योंकि उनको जहाँ भी डाउट होगा छोटा सा छोटा, वो पूछ सकेंगे अपनी बातों को और हम उसको उतना ही क्लियर करते जाएंगे। क्लियर करेंगे तो क्या होगा, उनकी लर्निंग और इफेक्टिव हो जाएगी, टीचिंग और अच्छी हो जाएगी। तो एक ऐसा ये चीज़ होनी बहुत ज़रूरी है कि establish a rapport between the student and the teacher, ठीक है। तो एक टाइट इन्वायरमेंट नहीं होना चाहिए, ना ही बहुत लूज होना चाहिए कि बच्चे बिल्कुल ही मज़े मज़े में आ जाए, बिल्कुल मस्ती में आ जाए, अब तो कुछ भी कहे टीचर को दोस्ती बना लो, बिल्कुल ऐसा नहीं, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये भी नहीं होना चाहिए। एक ऐसा होना चाहिए जहाँ पे दोनों के बीच में एक रिस्पेक्ट है, एक अच्छी कम्युनिकेशन है, ठीक है, और दोनों के बीच में एक ऐसा कंफर्ट जोन है जहाँ पे दोनों क्या कर सकते हैं, आपस में चीज़ों को, अपनी एजुकेशन को, अपने नॉलेज को शेयर कर सकते हैं। बच्चा डरे ना अपनी बातों को शेयर करने में, अपने एजुकेशन के लेवल को शेयर करने में। तो वहाँ पे अगर जैसे टीचर जितना बच्चे को जानेगा वो उतने उस अच्छे तरीके से उसको बता पाएगा, उसे पढ़ा पाएगा, है ना। तो एक ऐसा जोन होना चाहिए जहाँ पे स्टूडेंट क्या करे, कंफर्ट महसूस करे। थर्ड प्रिंसिपल कह रहा है फीडबैक और कम्युनिकेशन का। देखो कम्युनिकेशन होना बहुत ज़रूरी है, है ना। तो कम्युनिकेशन अगर नहीं होगी तो टीचिंग इतनी इफेक्टिव नहीं हो पाएगी। टीचिंग की इफेक्टिवनेस के लिए कम्युनिकेशन होना बहुत ज़रूरी है, बातचीत होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और फीडबैक का पोर्शन क्या बताता है कि जहाँ पे जो भी कमी रह गई है या कुछ अच्छा हमने करा है तो उसको भी आप अप्रेस कर रहे हैं, तो वो क्या हो जाता है, उससे अगर उससे टीचर को भी मोटिवेशन मिलता है। फीडबैक से क्या होता है, टीचर को भी मोटिवेशन मिलता है। और वहीं पे अगर कुछ चीज़ ऐसी है जो कम रह गई है या कहीं पे कमी हो रही है तो उसको भी हम इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। तो फीडबैक ये पोर्शन है जहाँ पे दोनों ही आपस में कम्युनिकेट कर सकें, ठीक है। फीडबैक से जो भी काम किया है उसका पता चल जाता है, कम्युनिकेशन से दोनों के बीच के जो भी गैप होता है उसको हम कम कर सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ है, विदाउट कम्युनिकेशन टीचिंग नहीं हो पाएगी, ठीक है। देन उसके बाद आता है इंक्लूसिविटी। इंक्लूसिविटी का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे सारे स्टूडेंट क्या हैं, इक्वल हैं हमारे लिए। टीचर के लिए क्या होता है कि सारे स्टूडेंट इक्वल हैं, चाहे वो किसी भी बैकग्राउंड से हों, किसी भी जगह से हों, कोई कितना भी इकोनॉमिकली रिच हो, कोई कितना भी किसी भी कहीं से कहीं से भी बिलोंग करे, तो वो टीचर को नहीं मैटर करता। टीचर का मेन रोल होता है सबको इक्वली ट्रीट करना, सबको एक्सेप्ट करना और सबको एक्सेप्ट करते हुए सबको उनके अकॉर्डिंग चीज़ों को बताना, पढ़ाना, ठीक है। वो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। यही प्रिंसिपल होता है इंक्लूसिविटी का, मतलब कि एवरी किड इज़ डिफरेंट। क्या बोला गया है यहाँ पे कि हर कोई यहाँ पे क्या है, डिफरेंट है, अलग-अलग जगह से आया है। The type of learning, the pace at which they learn, ठीक है, their understanding, everything is very, है ना, एवरीथिंग वेरी, हर चीज़ हर किसी की अलग-अलग है। हम में भी बहुत अलग-अलग है। देखो टीचर में भी हर किसी का पढ़ाने का तरीका अलग होता है, तो वैसे ही स्टूडेंट में भी क्या होता है कि उनकी सोचने समझने की शक्ति जो होती है वो भी अलग-अलग होती है, अलग-अलग एजुकेशन बैकग्राउंड होता है, अलग-अलग अंडरस्टैंडिंग का लेवल होता है, ठीक है। हर थिंग वेरी करती है from one person to another. तो एक्सेप्टिंग सबसे मेन चीज़ है कि accepting all kids of learn, all kids, all kinds of learners and catering to each of them is one of the principle of teaching, ठीक है। तो ये क्या है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है टीचिंग का। अगर आप डिफरेंसेस करोगे बच्चों में तो क्या होगा, बच्चा एक तो पहले कंफर्ट नहीं हो पाएगा, ठीक है। सेकेंड, आप इसका मतलब अच्छे टीचर हैं ही नहीं क्योंकि आप डिफरेंसेस कर रहे हैं, तो ये बात भी बहुत ख़राब होती है। तो इंक्लूसिविटी का प्रिंसिपल जो होगा वो ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे अच्छा करने के लिए हमें क्या करना है, एक्सेप्ट करना है सबको। अगर आप डिफरेंसेस करेंगे तो वो ख़राब हो जाएगा। फिफ्थ प्रिंसिपल में आते हैं, ठीक है। फोर्थ प्रिंसिपल हमने पढ़ लिए, कौन कौन से पढ़े एक बार देख लेते हैं। सबसे पहला प्रिंसिपल था हमारा कि एक एक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट क्रिएट करना। सेकंड क्या था, एक ऐसी रिलेशन होना किसके बीच में, स्टूडेंट और टीचर का, कि स्टूडेंट कंफर्ट फील कर सके। थर्ड क्या था हमारा, फीडबैक। फीडबैक होना बहुत ज़रूरी होता है एंड उसके बाद उसमें कम्युनिकेशन, ठीक है। ये चीज़ फीडबैक और कम्युनिकेशन का प्रिंसिपल बोलता है। इंक्लूसिविटी कह रहा है कि सबको एक्सेप्ट करना, सारे बच्चों को एक्सेप्ट करना, सबको एक जैसा मानना, तो ये होता है इंक्लूसिविटी। फिफ्थ है कि helping student to manage time. एक टीचर जो होता है वो टाइम मैनेजमेंट के बारे में भी बच्चों को बताता है। जैसे अब आप हैं, आप में से कई लोग हैं जो जॉब कर रहे होंगे, कई लोग हैं जो अभी अपनी एम कॉम में होंगे या अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहे होंगे, ठीक है। कई हैं जो अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं बस। तो बहुत अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट काइंड के बच्चे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, अब टाइम को मैनेज करना बहुत टफ हो जाता है। जो लोग मेनली जॉब वगैरह में इन्वॉल्व होते हैं उनके लिए इतनी बड़े इस पेपर को पूरा कंप्लीट करना, उसका पूरा कोर्स कंप्लीट करना, साथ में अपनी जॉब भी करना। कई सारे लोग होंगे जो लेडीज़ में हैं, जो उसमें हैं, तो उनको हाउस वाइफ भी होती हैं जो क्या करती है, प्रिपरेशन कर रही होती है। तो बहुत सारे मतलब अलग अलग तरीकों के लोग हैं। अब उनके लिए जो टाइम की इंपॉर्टेंस है वो बहुत अलग हो जाती है। तो हमारे लिए तो अभी हम पढ़ा रहे हैं, तो आप हम हम हमारे लिए क्या है, स्टूडेंट्स हैं ना हमारे, तो हम आपको टाइम मैनेजमेंट के बारे में बताएंगे यहाँ पे। तो टाइम को किस तरीके से मैनेज करना है ताकि आप स्ट्रेस फ्री होके अपने जो पूरा कोर्स है उसको कंप्लीट कर सकें। वैसे स्कूल लेवल में भी होता है, हर एक चीज़ का प्रॉपर टाइम बनाया जाता है, बच्चों को बताया जाता है, चाहे वो कॉलेज लेवल है, स्कूल लेवल है या कोई भी लेवल है। टीचर का भी एक काम होता है कि क्या बच्चे को गाइड करना इस हिसाब से कि वो टाइम को भी अच्छे से अलॉट कर सके, अपना फिक्स शेड्यूल बना सके, जिससे वो स्ट्रेस फ्री होके अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सके, अपने सारे एक्टिविटीज़ को मैनेज कर सके, ठीक है। तो ये है helping student to manage time. Next principle, six principle क्या है, मोटिवेशन एंड इंस्पिरेशन। अब मोटिवेशन और इंस्पिरेशन का क्या प्रिंसिपल है कि स्टूडेंट कैसा भी हो या स्टूडेंट की लर्निंग कैसी भी है, तो हमें उसे मोटिवेट करना है आगे बढ़ने के लिए, उसे पॉजिटिव अफर्मेशन देना। अगर वो थोड़ा सा भी बेटर करता है तो कहना चाहिए, बच्चे को बताना चाहिए कि आप यहाँ पे इतनी चीज़ें अच्छी कर रहे हैं। उससे क्या होगा, उसको एक अच्छी पॉजिटिव वाइब्स उसके अंदर आएंगे और वो और मेहनत करेगा। बट अगर जैसे कहीं बच्चे हो जाते हैं, कहीं पे कभी-कभी चीज़ें नहीं क्लियर हो पाती हैं, नहीं क्रैक हो पाता, तो उससे डिसहार्टेंड होके नहीं अलग बैठना या उस चीज़ को छोड़ नहीं देना है। कर सकते हैं, अगर जहाँ पे इतनी मेहनत करी है तो थोड़ी और मेहनत करके भी एग्ज़ाम क्रैक किया जा सकता है, जहाँ जहाँ पे कमी रह गई है उसे पूरा किया जा सकता है, ठीक है। तो वो भी है क्या है आपके लिए एक मोटिवेशन है, एक इंस्पिरेशन है, ठीक है। सेवेंथ आता है adaptability and betterment. Adaptability and betterment ये बताता है कि टीचर को भी इन्वायरमेंट के साथ क्या करना पड़ता है, अपने आप को अडेप्ट करना पड़ता है। नई नई टेक्नोलॉजीज आती हैं, नए नए चीज़ें आती हैं, उनको अडेप्ट करके बच्चों को सिखाना होता है ताकि जो लर्निंग है, जो स्टूडेंट के लिए जो हम टीचिंग कर रहे हैं उसको इफेक्टिव बना सकें, ठीक है। तो ये है अडेप्टेबिलिटी एंड बेटरमेंट का प्रिंसिपल। बस आज के टॉपिक हमारे कवर हो गए हैं, ठीक है। आज देखो हमने इतने जल्दी इतने अच्छे अच्छे टॉपिक कवर कर लिए, प्रिंसिपल्स सारे कवर कर लिए। देखो कितने प्रिंसिपल्स थे हमारे, हमारे जो टोटल टीचिंग के प्रिंसिपल हम आज हमने पढ़े हैं, सेवन प्रिंसिपल पढ़ लिए। और क्या पढ़ा हम लोगों ने, देखो एक बार स्टार्टिंग से एक बार पूरा फुल रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, हम पीवाईक्यू में जाएंगे। तो फर्स्ट हमने पढ़ा प्रोसेस। प्रोसेस में हमने सबसे पहले पढ़ा कि एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। सेकंड हमने पढ़ा कि उस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, देखो प्रोसेस फिर से, प्रोसेस ऑफ टीचिंग में सबसे पहले क्या होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव क्लियर होना चाहिए टीचर का। देन उसके बाद वो क्या करेगा, प्रीवियस नॉलेज को प्रेजेंट नॉलेज से कनेक्ट करेगा। देन उसके बाद क्या करेगा, अपने लेक्चर को डिलीवर करेगा। एंड देन फिर उसके बाद फीडबैक का पोर्शन आ जाएगा। एंड देन फीडबैक के बाद वो रीटीच करता है। फिर उसके बाद हमने वेरिएबल्स पढ़े, इसमें डिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट और इंटरवेनिंग वेरिएबल होते हैं। फंक्शंस पढ़े हमने टीचिंग के, जिसमें आता है diagnostic, prescriptive and evaluative. Diagnostic function क्या होता है, जिसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं। प्रिस्क्रिप्टिव में हम क्या करेंगे, जिसमें स्ट्रेटेजीज, टैक्टिक्स को बताएंगे, एडवाइसेस देंगे, ताकि on the basis of diagnosis जो भी हमें नीड्स एबिलिटी डायग्नोस करी होगी उसके बेसिस में हम प्रिस्क्रिप्शन देंगे। और जब हम प्रिस्क्रिप्शन देंगे तो फिर हम क्या करेंगे, इवैल्यूएटिव, जिसको हम बोलते हैं इवैल्यूएटिव फंक्शन, जिसमें हम क्या करेंगे, देखेंगे कि कितना ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ है। तो ये सारे हमने पढ़ लिए। फिर उसके बाद हमने प्रिंसिपल्स पढ़ा। प्रिंसिपल में हमने क्या पढ़ा, छह टाइप के प्रिंसिपल पढ़े इफेक्टिव टीचिंग के। पहला हमने पढ़ा कि एक एक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट होना बहुत ज़रूरी होता है टीचिंग में। स्टूडेंट और टीचर के बीच में एक अच्छा कम्युनिकेशन होना चाहिए और फीडबैक और कम्युनिकेशन का होना बहुत ज़रूरी है। इंक्लूसिविटी होनी चाहिए, इसका मतलब था कि एक्सेप्ट करना सब टाइप के बच्चों को, ठीक है, उन्हें इक्वल अपॉर्चुनिटी देना। फिफ्थ प्रिंसिपल हमने पढ़ा कि मैनेजमेंट ऑफ टाइम के बारे में, कि एक स्टूडेंट, एक टीचर का रोल होता है कि स्टूडेंट को टाइम मैनेजमेंट के बारे में भी बताना। सिक्स प्रिंसिपल हमने पढ़ा कि टीचर का काम है मोटिवेशन देना, इंस्पिरेशन देना। एंड सेवन प्रिंसिपल का काम है हमारा क्या, टीचर को अडप्ट करना चाहिए, जो भी चीज़ें नई नई इंक्लूड हो रही हैं उन चीज़ों को अडप्ट करना चाहिए, बेटरमेंट स्टूडेंट की लर्निंग के लिए इफेक्टिव बनाने के लिए उन चीज़ों को इंक्लूड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो हमने ये सारे आज चीज़ें कवर कर ली हैं। प्रोसेस हमने पढ़ी, हमने प्रिंसिपल्स पढ़े, हमने वेरिएबल्स भी पढ़ लिए टीचिंग के, ठीक है। और कल वाली क्लास में हमने क्या पढ़ा था, हमने सारे बेसिक कंसेप्ट्स, व्यू पॉइंट्स को, एम्स को, रिक्वायरमेंट्स को हमने कंप्लीट करा था। आज हम कुछ पीवाईक्यू करेंगे अब 2021 के, ओके। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो हमारा पीवाईक्यू का होता है, देखो बच्चों हमारे जो क्वेश्चन आते हैं ना ugc NET में, पीवाईक्यू का मेन मोटिव क्या है, पहले तो हमें ये समझना है पीवाईक्यू कर क्यों रहे हैं, ये तो आ चुके हैं क्वेश्चन, ठीक है, इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि बच्चों कभी-कभी डायरेक्ट, पहले तो यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ जाते हैं जो आए हुए हैं वही क्वेश्चन रिपीट भी हो जाते हैं। सेकंड, इन टॉपिक्स, जो टॉपिक आज हम कवर करेंगे उन टॉपिक में से भी कभी-कभी क्वेश्चन आते हैं, तो उन टॉपिक को क्लियर करना जरूरी है। जरूरी नहीं वही क्वेश्चन आए, बट उस टॉपिक में से क्वेश्चन आ सकता है। आगे हम आज कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी हैं जिनको अभी तक हमने नहीं पढ़ा, जिनके टॉपिक्स हमने नहीं पढ़े और कल भी थे वैसे, बट हमने उनको भी क्लियर करा ना, उन्हें भी हमने कल क्लियर करा, कल हमने इवेल्युएशन से क्वेश्चन भी करे, तो क्यों क्यों हमने वो कवर तो करा नहीं था, बट हमने वो टॉपिक को पढ़ा और समझा कि क्या है ये चीज़ें, अगर ऐसे में से क्वेश्चन आएगा तो हम उसे कैसे डील करेंगे। वो टॉपिक दो मिनट में क्लियर हो गया था।
आज हम पीवाईक्यू देखेंगे। अब पीवाईक्यू में आज भी कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो कुछ अलग-अलग हैं और अलग, अ, जो अभी तक नहीं पढ़े, बट हम उन्हें डील कर लेंगे, क्योंकि Teaching Aptitude अपने आप में एक ऐसी यूनिट है जिसको तुम अपने हिसाब से समझ सकते हो, ठीक है। जो क्या है उसमें, हाँ मॉडल्स, अगर मॉडल्स हैं, मैक्सिम्स हैं, तब तो टफ हो जाता है, बट हाँ कुछ ऐसी चीज़ें जिनको हम पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, थोड़ी सी चीज़ों में अपना दिमाग लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। और क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं, पीवाईक्यू का एक मेन ऑब्जेक्टिव ये भी है कि हमारे जो पीवाईक्यू हैं, जो हमारे क्वेश्चन हैं, वो UGC NET में किस तरीके के फॉर्म हो रहे हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, डायरेक्ट आ रहे हैं, इनडायरेक्ट आ रहे हैं, किस तरीके से क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो आज हमने कुछ, अ, आइडिया के लिए हमने लिए हैं, जैसे असर्शन रीजन का क्वेश्चन हमेशा फिक्स रहता है, वो हर यूनिट में आता है इस टाइप का क्वेश्चन। तो असर्शन रीजन में क्या है, असर्शन रीजन का क्वेश्चन क्या होता है? असर्शन का मतलब होता है आपको एक स्टेटमेंट दिया होगा, रीजन का मतलब क्या है, आपको एक उस स्टेटमेंट के लिए रीजन दिया होगा कि ये जो ऊपर असर्शन दिया है, जो स्टेटमेंट दिया है, क्या ये रीजन नीचे वाला जो है वो जस्टिफाई कर रहा है उस चीज़ को। पहले तो आपको देखना है कि या वो सही है या गलत, उसके बाद देखना है कि वो जस्टिफाई कर रहा है या नहीं। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को डील करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन लिखा है गिवन बिलो। देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, चीजें लिखी हैं कि given below are the two statement, one is labelled as assertion and the other is reason. तो पहले हमें दिया है असर्शन। असर्शन में क्या दिया है कि teaching involves creative interchange between the teacher and learner and hence it is a different from instruction and training. बोला गया है कि यहाँ पे बोला गया है कि जो टीचिंग है, टीचिंग का मतलब क्या है, जहाँ पे हम टीचर और लर्नर दोनों ही क्या हो सकते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, है ना। Teaching involves creative interchange between teacher and learner and hence it is different from instruction and training. बोला है कि जो टीचिंग है, कल हमने कुछ पढ़ा था ना, कल हमने, अ, कॉन्टिनम भी पढ़े थे टीचिंग के, है ना। तो कॉन्टिनम पढ़े थे, तो टीचिंग क्या है, एक यहाँ पे इंटरचेंज होता है, ठीक है, क्रिएटिव इंटरचेंज है, किसके बीच में, आइडियाज का इंटरचेंज होता है, नॉलेज का इंटरचेंज होता है, किसके बीच में शेयर होती है, लर्नर और टीचर के बीच में। तो इसका मत-, ये क्या है, ये डिफरेंट है ना, किससे डिफरेंट है, फ्रॉम इंस्ट्रक्शन से एंड ट्रेनिंग से। किससे डिफरेंट है, इंस्ट्रक्शन एंड ट्रेनिंग से ये डिफरेंट है, क्योंकि इंस्ट्रक्शन में क्या पढ़ा था हमने कि यहाँ पे हम डायरेक्ट पर डायरेक्ट क्या करते हैं, इंस्ट्रक्शन देना क्या होता है कि आपको एक जना आपका बॉस है, आपका टीचर है या कुछ है, तो वो आपको डायरेक्टली चीज़ें बता रहा है, है ना। और ट्रेनिंग का मतलब क्या होता है, ट्रेनिंग का मतलब होता है जहाँ पे आपको एक प्रॉपर स्किल्स आपके अंदर डेवलप की जा रही है, है ना। तो कोई इंटरचेंज तो नहीं हो रहा ना आइडिया का, कोई प्रॉपर इंटरचेंज तो नहीं हो रहा कि आप उसको कुछ लर्नर भी कुछ सिखाता है ट्रेनिंग में और टीचर भी उसको सिखाता है, नहीं, यहाँ पे तो सिर्फ लर्नर सीखेगा ना ट्रेनिंग में, तो कुछ इंटरचेंज नहीं हो रहा, तो इसीलिए इसको डिफरेंट बोला गया है किससे, जो टीचिंग है वो डिफरेंट है इंस्ट्रक्शन और ट्रेनिंग से। क्या इसका रीज़न ये सही है या फिर ये स्टेटमेंट सही है या नहीं, देखते हैं पहले। Instruction and training are direct at lower order cognitive interchange. यहाँ पे बोला गया है कि जो इंस्ट्रक्शन और ट्रेनिंग है वो डायरेक्ट होती है। हाँ, ये तो डायरेक्ट होती है क्योंकि इंस्ट्रक्शन भी हम आपको डायरेक्ट वे में देंगे या ट्रेनिंग भी होगी डायरेक्ट वे में होगी कि ये चीज़ करनी है, इस चीज़ की प्रैक्टिस करनी है। और जहाँ पे क्या है lower order of cognitive interchange, यहाँ पे क्या है lower order of cognitive interchange. तो ये जो नीचे वाला स्टेटमेंट है ये ऊपर वाले स्टेटमेंट को क्या कर रहा है, जस्टिफाई कर रहा है कि teaching involves creative interchange between teacher and learner, yes, and hence it is a different from instruction and training. क्योंकि जो इंस्ट्रक्शन और ट्रेनिंग है वो वो डायरेक्ट होती है, इसीलिए वो डिफरेंट है टीचिंग से, इसीलिए वो क्या है, डिफरेंट है। इसकी ये चीज़ यहाँ पे बोली गई है। तो इसका आंसर क्या बन जाएगा हमारा, ए। ए में क्या बोला है कि both A and R is correct and R is a correct explanation of A, ठीक है, तो ये बोला गया है। बी में बोला है कि आर और A correct, R correct explanation नहीं है। तो क्या हमने पढ़ा कि आर उसका करेक्ट कुछ अलग बात बोली है आर में, ऐसा तो नहीं है वो ऊपर वाले से रिलेट कर रहा है और इसमें आर को रॉन्ग बोला गया तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। इसमें आर को करेक्ट बोला है बट ए को रॉन्ग बोला गया है तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट आंसर हो जाता है ए वाला। देखो A and R are correct and R is a correct explanation of A. अब देखो हमारे टीचिंग में कुछ बिहेवियर में आते, लर्निंग जो बिहेवियर होते हैं उसमें हमारे क्या बनेंगे, की बिहेवियर होते हैं और कुछ हमारे हेल्पिंग बिहेवियर होते हैं। तो क्वेश्चन आया था the key behaviour of an effective teacher is marked by which of the following feature, ठीक है। तो की बिहेवियर में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, की बिहेवियर है और हेल्पिंग बिहेवियर होते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पहले हम इसका देख लेते हैं, क्योंकि मेरे को तो पता है कि की बिहेवियर क्या है, हेल्पिंग बिहेवियर क्या है, ठीक है। अब की बिहेवियर क्या है जो देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, और हेल्पिंग बिहेवियर जो टीचर के उसमें हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। तो हेल्पिंग बिहेवियर आ जाता है वो जहाँ पे हेल्पिंग की बात की जा रही है। तो यहाँ पे देखो जो ये है ना हमारे स्ट्रक्चरिंग जो होता है ना, ये हमारा हेल्पिंग बिहेवियर होता है। अभी कैसे होता है ये आगे हम पढ़ते हैं। Teacher task oriented, task oriented क्या है हमारा की बिहेवियर होता है। इंस्ट्रक्शनल वैरायटी डायरेक्ट डायरेक्ट दिए होंगे, पांच की बिहेवियर पांच हेल्पिंग बिहेवियर आपको डायरेक्ट दिए होंगे, उन्हीं को याद करना, उन्हें समझना है बस, ठीक है। इंस्ट्रक्शनल वैरायटी हमारा की बिहेवियर है, लेसन क्लैरिटी हमारा की बिहेवियर है, प्रोबिंग जो होता है ये हमारा की बिहेवियर में नहीं आता, प्रोबिंग जो होता है हमारा की बिहेवियर में नहीं आता है। तो ये चीज़ें हैं। पहला आ जाएगा, देखो यहाँ पे ये देखो, देखते हैं क्या है। According to the Brorich, according to Brorich हाँ तो कहाँ पे थे ये देखो, तो ये अकॉर्डिंग टू द ब्रोरिच, ठीक है, Borich, the key behaviour of an effective teaching, effective teaching के जो की बिहेवियर हैं वो कौन-कौन से हैं हमारे? पहला लेसन क्लियरिटी, ठीक है, यही रहेंगे लेसन, डायरेक्ट इस तरीके से ही आएगा क्वेश्चन कि यही टर्म्स आपको दिए होंगे और ये आपको समझ, लेसन की क्लैरिटी करना, की बिहेवियर जो हमारे क्या है मेन चीज़ें हैं टीचिंग की प्रोसेस में, इफेक्टिव टीचिंग के लिए हमारे क्या लेसन की क्लैरिटी होना ज़रूरी होता है, है ना। इफेक्टिव टीचिंग के हैं ये क्या होते हैं, इफेक्टिव टीचिंग के, टीचिंग को कैसे अच्छा बनाना है तो उसके लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है, क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो ये किसने बताई थी, ब्रोरिच ने बताई थी कि लेसन की क्लैरिटी होना, इंस्ट्रक्शनल वेराइटी होना, टीचर टास्क ओरिएंटेड, अभी हमने देखा ना teacher task oriented, engagement in the learning process होनी चाहिए, ठीक है, एंड स्टूडेंट का सक्सेस रेट क्या होना चाहिए, स्टूडेंट का सक्सेस रेट। तो ये चीज़ें आ जाती हैं हमारी। तो according to the Brorich the key behaviour of active teaching, key behaviour क्या है एक्टिव टीचिंग के, lesson clarity, instructional variety, teacher task oriented, engagement in learning process and student success rate. तो यहाँ पे चीज़ें देखो क्या क्या था हमारा, टीचर टास्क ओरिएंटेड था, इंस्ट्रक्शनल वैरायटी था, लेसन क्लैरिटी था, क्लैरिटी था। तो ये तीन हमारे क्या हो जाते हैं की बिहेवियर। वहीं पे देखो अगर क्वेश्चन हेल्पिंग बिहेवियर से आता है ना, हेल्पिंग बिहेवियर से आता तो कौन कौन से होते हैं, पांच हेल्पिंग बिहेवियर हैं। जैसे जो प्रोबिंग दिया है लास्ट ऑप्शन हमारा, प्रोबिंग किससे रिलेटेड है, हेल्पिंग बिहेवियर से है। टीचर इफेक्ट किससे रिलेटेड है, हेल्पिंग बिहेवियर से है। स्ट्रक्चरिंग किससे रिलेटेड है, helping behaviour. Art of questioning, question कैसे हो रहा है तो क्या होगा, helping behaviour. Using students idea and contribution, student के आइडियाज का यूज करना, उनकी कंट्रीब्यूशन करना, तो वो क्या हो जाता है हमारा हेल्पिंग बिहेवियर से क्वेश्चन हो जाता है। तो ये हमारा आंसर है, देखो बी सी डी इसके आंसर है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा किससे रिलेटेड है, देखो यहाँ पे given below are two statement, one is labeled as assertion and other is labeled as reason. तो assertion है formative. Formative assessment is a process linked and directed at raising motivation and engagement le-, engagement level in learning. कल, अ, कल चीज़ें हमने पढ़ाई थी क्या ये वाली फॉर्मेटिव असेसमेंट? देखो फॉर्मेटिव असेसमेंट बोला गया है, ये भी असर्शन रीजन का क्वेश्चन है, ठीक है। अभी हमने इससे पहले वाला भी असर्शन रीजन का क्वेश्चन करा था। तो बच्चों फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या होता है, जैसे यूनिट टेस्ट होते हैं ना, जैसे असेसमेंट में क्या होता है, इवेल्युएशन सिस्टम में हम ये चीज़ें पढ़ेंगे, ठीक है, हमारे स्ट्रक्चर्ड कोर्स में कोर्स में चीज़ें चल रही हैं, तो हमारा जो इवेल्युएशन सिस्टम है, इवेल्युएशन सिस्टम में क्या चीज़ें थी, इवेल्युएशन सिस्टम में ये चीज़ें होता है कि बच्चे का जो ऑब्जेक्टिव है, जो उनका काम है, उसको इवेल्युएट किया जाता है, ठीक है, कि जज किया जाता है। इवेल्युएशन का मतलब क्या है, जज करना। बट जो असेसमेंट होता है, असेसमेंट का मतलब क्या होता है कि उसको देखना कि वो किस तरीके से इम्प्रूवमेंट जहाँ पे होता है, जहाँ पे क्या होता है इम्प्रूवमेंट, तो जहाँ पे बच्चे के काम को इम्प्रूव किया जा रहा है वो क्या हो जाता है हमारा इम्प्रूव असेसमेंट, और जहाँ पे जज किया जाता है वो होता है इवेल्युएशन। तो फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या है, फॉर्मेटिव असेसमेंट का मतलब हो जाता है जहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप देखिए, फाइनल रिपोर्ट नहीं दे रहे, बट कुछ ऐसे बीच बीच में उसकी प्रोग्रेस देख रहे हैं, बीच बीच में क्या कर रहे हैं, प्रोग्रेस देख रहे हैं, उसको मोटिवेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये क्या हो जाता है हमारा फॉर्मेटिव असेसमेंट का पार्ट हो जाता है, ठीक है। जैसे यूनिट टेस्ट होते हैं ना, यूनिट टेस्ट हमारे क्या करते हैं, हमें मोटिवेशन प्रोवाइड होता है वहाँ से, हमारे नंबर कैसे आ रहे हैं हम ये चेक कर सकते हैं, हम कितना ऑब्जेक्टिव अपना अचीव कर रहे हैं। तो ये हमारा फॉर्मेटिव असेसमेंट है। तो यहाँ पे रीज़न बोला गया है कि जब जो पर्पस होता है फॉर्मेटिव असेसमेंट का वो ये होता है कि हम इम्प्रूव कर सकें क्वालिटी ऑफ लर्निंग आउटकम। तो मेन जो पर्पस है बच्चों फॉर्मेटिव असेसमेंट का, जब आप पढ़ेंगे तो फॉर्मेटिव असेसमेंट का जो मेन मोटिव होता है वो होता है इम्प्रूवमेंट करना क्वालिटी को। वहीं पे अगर यहाँ पे होता है इवेल्युएशन, तो इवेल्युएशन का क्या, अगर यहाँ पे मान लो समेटिव होता तो समेटिव इवेल्युएशन अलग हो जाता है, समेटिव असेसमेंट अलग हो जाता है, जहाँ पे हम फाइनल रिजल्ट देखते हैं, उसमें जज करते हैं कि इसने अच्छा करा है या फेल हुआ है या पास हुआ है, वो अलग चीज़ हो जाती। फॉर्मेटिव में होता है हम इम्प्रूव करते हैं क्वालिटी को, क्या करते हैं, इम्प्रूव करते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा फॉर्मेटिव असेसमेंट। तो formative assessment is a process किससे लिंक्ड है, लिंक्ड एंड डायरेक्टेड है at raising motivation and engagement in learning process. Motivation को बढ़ाने में, हमारी लर्निंग प्रोसेस को इम्प्रूव करने में है, क्योंकि जो पर्पस होता है फॉर्मेटिव असेसमेंट का वो ये होता है कि हम इम्प्रूव कर सकें क्वालिटी को, है ना। मोटिवेशन किससे मिलेगा, जब हमारी क्वालिटी इम्प्रूव होगी। तो ये चीज़ें हैं। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है सही बन रहा है, क्योंकि ए भी सही है, आर भी हमारा सही है, और आर जो है वो ए को क्या कर रहा है, करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है। तो ये हमारा आंसर बन जाएगा। देखो A and R are correct and R is a correct explanation of A. Then उसके बाद आ जाते हैं हम कुछ यहाँ पे लर्निंग में, टीचिंग एंड लर्निंग में आ जाते हैं। देखो level of teaching and learning और उसके मेन फीचर्स आ जाते हैं। तो हम पहले समझेंगे कि ये लेवल होते क्या हैं, है ना। हमने फर्स्ट लेक्चर में कुछ थोड़ा बहुत इनसे रिलेटेड चीज़ें पढ़ी हैं, है ना। व्यू पॉइंट्स हमने पढ़े थे, तो वहाँ पे हमने चीज़ें देखी थी कि ये तीन नाम तो वहाँ पे आए थे कि मेमोरी का मेमोरी लेवल कहाँ पे आता है, ऑटोनॉमस में आता है हमारा, ठीक है, सॉरी अथॉरिटेटिव में आता है। अंडरस्टैंडिंग किसमें आता था? डेमोक्रेटिक में। रिफ्लेक्टिव किसमें आता था? हमारा लेजेसफेयर में। मेमोरी लेवल क्या होता है? देखो ऑटोनॉमस डेवलपमेंट लेवल तो वो लेवल है जहाँ पे बच्चा सेंसेस के थ्रू चीज़ें सीखता है। किसके थ्रू सीखता है? सेंसेस के थ्रू चीज़ें सी चीज़ें सीखता है। वहीं पे मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग क्या है? जहाँ पे सब कुछ जो मेन रोल है वो किसका है? टीचर का है। टीचर जिस तरीके से बच्चे को सिखाता है वो उस तरीके से चीज़ें सीखता है। अंडरस्टैंडिंग लेवल क्या होता है? जहाँ पे रिलेशनशिप की बात की जाती है, जहाँ पे बच्चे और टीचर के बीच में अब कुछ क्या हो रहा है, कुछ कनेक्शन बन रहा है, ठीक है। एक वो अपने बच्चा भी जो है अपनी बात रख सकता है, टीचर से भी बातें समझ सकता है, वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर कर सकता है, तो वो होता है अंडरस्टैंडिंग लेवल। रिफ्लेक्टिव लेवल आ जाता है हमारा पीएचडी लेवल वाला, जहाँ पे बच्चे को पूरी छूट दी जाती है, वो इमेजिनेशन के थ्रू अपने ब्रेन को बहुत ज़्यादा, मतलब वो इतना शार्प हो जाता है चीज़ों में ताकि वो अपनी थिंकिंग को बहुत ज़्यादा डीप थिंकिंग के थ्रू चीज़ें सीखता है, जहाँ पे उसको फ्री छोड़ दिया जाता है लर्निंग के लिए, तो वो आ जाता है हमारा रिफ्लेक्टिव लेवल। तो यहाँ पे हम मेन फीचर्स पढ़ेंगे। It is a problem centered and require on a part of learner more active participation. Learner का क्या है यहाँ पे देखो, it is a problem centered, ये क्या है? प्रॉब्लम सेंटर्ड है। एंड रिक्वायर, यहाँ पे किस चीज़ की ज़रूरत है? Requires on the part of learner, ठीक है, लर्नर के उसमें है learners more active participation, learner का ज़्यादा पार्टिसिपेशन है। मोर इमेजिनेशन यहाँ पे आ रही है, अभी मैंने कुछ वर्ड्स बोले आपको, इमेजिनेशन आ रही है, क्रिएटिवनेस की बात की जा रही है, तो कौन से लेवल से रिफ्लेक्ट हो रहा है ये हमारा? जहाँ पे ज़्यादा, जहाँ पे ज़्यादा हमारे क्या होती है, इमेजिनेशन होती है, क्रिएटिवनेस होती है, लर्नर का ज़्यादा पार्टिसिपेशन होता है, कौन सा लेवल आता है हमारा? रिफ्लेक्टिव। देखो, lays stress on the importance of students feelings and minimize the value of hard thinking. Hard thinking की बात नहीं की जाएगी इसे, यहाँ पे उनकी फीलिंग्स वगैरह की यहाँ पे बात की जाएगी। तो इसे हम बोलते हैं क्या? इसे हम बोलते हैं ऑटोनॉमस लेवल। इसे हम कौन सा लेवल बोलते हैं? Autonomous level. फिर आता है जिसे हम थॉटलेस टीचिंग बोलते हैं। थॉटलेस टीचिंग किसमें चलता था, किसको बोलते थे? मेमोरी लेवल को। इट इज कंपैरेटिवली थॉटलेस, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग किसमें था? अंडरस्टैंडिंग लेवल में जहाँ पे हम रिलेशनशिप्स देखते हैं, जहाँ पे हम क्या देखते हैं? रिलेशनशिप। तो it emphasis on seeing the relationship between the principles and solitary facts. तो सी का हो जाएगा फोर। तो देखो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन बन रहा है हमारा, फर्स्ट का बन रहा है हमारा, फर्स्ट का हमारा टू बन रहा है, फर्स्ट का टू हमारा इससे ही देखो एक ऑप्शन से हमारा बन जाएगा। तो मैच ऑफ द फॉलोइंग में अगर हमें एक भी पता हो ना तो हम चीज़ें बना लेंगे, हमें एक या दो भी पता होते हैं तो हमारा आंसर बन जाता है। वहीं पे मेमोरी देखो किससे रिलेट कर रहा है, थर्ड से कर रहा है, थॉटलेस टीचिंग इसे बोलते हैं। की वर्ड्स पकड़ो, अंडरस्टैंडिंग में क्या था, हम रिलेशनशिप देखते हैं तो फोर्थ आ जाता है। रिफ्लेक्टिव में क्या होता है, जहाँ पे बच्चा खुद से उनका एक्टिव पार्टिसिपेशन होता है, इमेजिनेशन होती है, क्रिएटिवनेस होती है, तो ये चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा थर्ड।
लास्ट क्वेश्चन, आज का हमारा जो सेशन है उसका ये लास्ट क्वेश्चन है। अब हम इसे देखना है, इसे डील करना है। दो स्टेटमेंट्स दिए हैं, इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है ये पता करना है, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है कि engagement in learning process refers to the amount of time student devote to the learning in a classroom. हम बोलेंगे कोई बच्चा लर्निंग प्रोसेस में ज़्यादा इन्वॉल्व है, जितना टाइम वो अपनी क्लास में देता है, अपनी पढ़ाई को देता है, उसी चीज़ को हम बोलेंगे कि वो कितना कितना ज़्यादा अपनी अपने पढ़ाई में इन्वॉल्व है, है ना। तो उसी को बोलेंगे कितना टाइम दे रहा है। तो वही चीज़ है यहाँ पे कि engagement in learning process refers, engagement in learning process का मतलब क्या है, कितना स्टूडेंट अपना पढ़ाई को टाइम दे रहा है, student time student devote to the learning in the classroom, ठीक है। सेकंड है हमारा यहाँ पे, तो ये हमारा स्टेटमेंट करेक्ट बन रहा है कि हाँ इसी चीज़ को हम बोलते हैं कि क्लासरूम में बच्चा कितना ध्यान देता है, कितना टाइम देता है, उसी को हम बोलेंगे कि उसकी इंगेजमेंट इन लर्निंग प्रोसेस, है ना। वहीं पे हमारा स्टेटमेंट टू आता है कि फॉर्मेटिव असेसमेंट तो फॉर्मल होता है, करेक्ट, हाँ फॉर्मेटिव असेसमेंट फॉर्मल है। तो वहीं पे जो समेटिव असेसमेंट है वो क्या इनफॉर्मल होता है? नहीं, समेटिव असेसमेंट और तो और वो तो लास्ट में होता है, वो तो फाइनल रिजल्ट बताता है, है ना, उसमें हम इवेल्युएशन का काम करते हैं, तो ये हमारा इनफॉर्मल नहीं होता। तो हमारा सेकंड स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। दो टाइप के हमने इवेल देखो फॉर्म फॉर्मेटिव है, समेटिव है। फॉर्मेटिव क्या होता है, जैसे हम यूनिट टेस्ट वगैरह जो बीच बीच में होते हैं जिसमें हमारी क्वालिटी को इम्प्रूव किया जाता है, वहीं पे जो समेटिव होता है वहाँ पे वो हमारे फाइनल रिजल्ट्स होते हैं, ठीक है। जैसे फाइनल में आते हैं ना, जो एक बिल्कुल लास्ट मार्कशीट होती है, पूरी प्रोग्रेस को देखकर जो लास्ट में बनाया जाता है उसको हम बोलेंगे। तो ये तो इनफॉर्मल हो ही नहीं सकता, तो ये हमारा गलत हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। तो स्टेटमेंट वन हमारा राइट है, है ना, स्टेटमेंट वन राइट है और स्टेटमेंट टू फॉल्स है, तो हमारा थर्ड ऑप्शन बन रहा है यहाँ पे, statement one is true and second is false. यहाँ पे देखो, यस बिल्कुल सही है। तो आज हमने बहुत सारी चीज़ें कवर कर ली, पी वाई क्यू में भी कंसेप्ट समझ लिए, ठीक है। तो आज की क्लास हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं, फिर नेक्स्ट सेशन में कुछ और न्यू कॉन्सेप्ट्स के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और खूब अच्छे से मेहनत कीजिए। Okay, thank you.